नमस्कार कैपिटल टीवी के स्पेशल स्टोरी देख रहे हैं पूर मैं हूँ आपके साथ दिफ्यासिंग किस तरह से पूरे देश में अपनी सरकार बना सकते हैं इसके लिए उन्हें क्या करना चाहिए किस तरह के फैसले लेने चाहिए और कौन से कानून बनाने की जरुरत है इस पूरे मामले पर सुप्रिम कोर्ट के वरिष्ट के अश्वनी उपध्याय का सुझाव सामने आया है द चार होगी पुरे भारत में बीजेपी के मुख्यमंत्री होगे एक कानून बना दे प्रापक्र से लिंग करने का दूसरा कानून बना मदे जस्टिस विदिनियर एक साल के अंदर मुकर्म Yay करने का इतना करते ही मैं गारंटी के साथ कहता हूँ भारत में सफेद पोस्पाखंडी देश छोड़के भाग जाएंगे या तो वो तिहार में होंगे नहीं तो विदेश में होंगे वो बाहर नहीं होंगे जैसे प्रापर्टी को अधार से लिंग करेंगे न वैसे ही नेताओं का जो अरबो रूपए का बेनामी प्रापर्टी है वो सब पकड़ में आ जाएगी आज की रेट में जो नेता होते हैं वो जो मंत्री बनते हैं या मुख्य मंत्री बनते हैं या सांसर दिधायक बनते हैं वो जो हजारो करोड की प्रापर्टी बनाते हैं, फार्म हाउस बनाते हैं, बड़े-बड़े बंगलो बनाते हैं, फ्लैट खरीदते हैं, अलग-लग शहरों में खरीदते हैं, अलग-लग शहरों में मकान खरीदते हैं, वो साले के नाम खरीदते हैं, साली के नाम खरीदते हैं वैसे ही सरकार को पता चल जाएगा कि किसके पास कितनी बेनामी प्रपर्टी है और बेनामी प्रपर्टी 100% जप्ट करने भ्रस्टाचारियों को आजीवन कारावास्वासी देने और भ्रस्टाचारियों को नागरिक्ता खतम करने के लिए कानून बना दिया जाए तो क्या काला धनी कठ्था करके बैठे हुए ये सारे के सारे भारत छोड़ के भाग जाएंगे क्यों कि अगर भारत में रहेंगे तो आजीवन का रावासफास ही होगा नागरिक्ता खतम हो जाएगी तिहार में सवरना पड़ेगा इससे बचने क्लिए क्या करेंगे कुछ कनाडा मुक्ती कस्मीर छोड़ के भाग जाएंगी उनकी पार्टी खतम हो जाएगी अब्दुल्ला परिवार जिस दिन ये कानून बना भारत छोड़ के भाग जाएगा उनकी पार्टी खतम हो जाएगी और जब महबूबा की पार्टी खतम हुई अब्दुल्ला की पार्टी खतम हुई, तो कस्मिर में किसका सासना आएगा बीजे पी के सासना आएगा इसी तरीके से आंदर प्रदेश और तलंगाना में जहां जगन महान रेडी मुख्यमंत्री है और रेवंद रेडी मुख्यमंत्री है जैसे ही प्रापर्टी अधार से Naras Zac अलिक होगी होते हैं यह सारे आस्टेलिया कानाडा या लंडन भाग जाएंगे और सभाविक सी बात है जैसे जगन मोहन में रेडी गए उनकी पार्टी खत्म जैसे यह कानून बनेगा पूरा का पूरा करूडा निधी का परिवार बाहर भाग जाएगा मैं गारंटी के साथ कहता है बहु केरल में मामपंथियों के सरकार चल रही है जस्टिस विदिनियर लागू हुआ प्रापर्टी 100% जब्त करने नागरिकता खत्म करने आजीवन का रावास देने के लिए कानून बना जो वहां बैठे है ना पिए फाई के सहयोग से सहयोग से और बाकि वहां सहयोग से सरकारे ना चल नहीं और सबसे इंपॉटेन यह राहूल गांधी जो जहाती के जहर घोल रहे है भाषा का जहर घोल रहे हैं कभी कह रहे है मैं जातिकत्व चायम करांगा और वह गोम कियो रहें और यहायामि संपती को बाहू है इसके बाउजू दो बाहर घूम रहे, जाती का जहर गोल रहे, सनातन संस्कृति को बांट रहे, सनातन धर्म को अलग अलग छेत के अधार पे, जाती के अधार पे, भाशा के अधार पे, अगड़े पिछड़े के अधार पे, दलित बनाम समण के अधार पे बांट रहे जस्टिस विदिनेर लागू करते ही पुरा गांधी परिवार भाब बाहर जाएगा और गांधी परिवार के जाते ही कांगरेस खतम बिर बचेगी नहीं उत्तरपदेश में अखले से आदा जो पीडिया बना के अगड़े पिछले का अधार पर बाटने कोसिस कर रहे हैं दलिद बनान समण कर रहे हैं मैं गारंटी के साथ कहता हूँ जिस दिन परपर्टी अधार से लिंक हुई ब्रस्टाचारियों की 100% परपर्टी जब्त करने आजीवन का रावास देने नागरिक्ता खतम करने के लिए कानून बना यूपी में जो भूम रहना सफेद पोस्ट के सारे सारे विदेस भाग जाएंगे ये सब इसलिए बैठे हुए है क्योंकि प्रिवेंशन आप करॉप्शन एट महा घटिया है आज तक किसी ब्रस्टाचारी को ना आजीवन कारावास हुआ ना फांसी हुई ने नागरिक्ता खत्म हुई ये मनिल लॉंडिंग का कैस कीलही माँ घटिया है क्योंकि आज तक हवाला कारोबारी को ना फांसी हुई केजरिवाल का मोगदमा भले चलना है लेकिन मैं कह रहा हूं ना हवाला कारोबार से हवाल से सिसने फंटिंग कि या उसको आजीवन का Рधा वास वानसी ह पकड़ा गया तमिलाडू में पकड़ा गया बिहार में पकड़ा गया किसी को आजीवन का रवास फांसी हुआ नहीं है तो कानून का खौफ नहीं है इसलिए सफेद भारत में घूम रहे बाहर जैसे ही प्रापर्टी अधार से लिंक होगी मैं गारंटी के साथ किरता हूं ला बाहर आके बाकड़ा प्रचार कर रहे हैं आप सोच सकते हैं जस्टिस विदिन एर होता एक हजार करोड के चारा गोटाले में आज यवन का रवास फांसी होता दुनिया के कई देशों में चीन में तो फांसी हो जाती है सिंगापर में फांसी होती है जापाने को जमानत मिल जाती है और बाहरा के चुनाओ प्रचार करते हैं कोई पार्टी अध्यक्ष बना हुआ है कोई पार्टी महासच्यू बना हुआ है कोई चुनाओ लड़ रहा है कोई चुनाओ लड़ा रहा है इसलिए मैं कहता हूँ कानूनों को बदलना जरूरी है अगर में वीजेपी का राज होगा, कानून बदल दिया जाए, तेलंगाना में वीजेपी का राज होगा, कानून बदल दिया जाए, तमिलानू में वीजेपी का राज होगा, सिक्की में वीजेपी का राज होगा, पंजाब में भगवंत मान जहां मादनी पार्टी की सरकार चले, म विदिन ये लागू कर दिया जाए प्रपर्टी को अधार से लिंग कर दिया जाए मैं गारंटी के साथ करता हूं करनाटक जो सिध्धा रमया डीके सिकुमर चला रहे हैं करनाटक में भी बीजेपी का राज होगा जारखंड में एक सोरें तो गए लेकिन दूसरे सोरें आ होगा तो चुनाव लड़ने तो ठीक है चुनाव लड़ जितना ही है लेकिन धर्म युद्ध में ये नहीं देखना चाहिए कि क्यों विपक्ष के मारे जाएंगे हमारे मारे जाएंगे भगवान राम ने अगर सोचा होता कि नहीं हमारे सैनिक भी मारे जाते तो राम राव ब्रस्टाचारियों का जीवन कारवास फंसी देने का कानून बनेगा नार्को पॉलिग्राफ डेन मैपिंग कानून बनेगा जस्टिस विजीने लागू हो जाएगा तो बीजेपी में भी कुछ लोग जाएंगे बीजेपी के कुछ लोगों को वितिहार जाना पड़ेगा मैं मोधी जी से निविदन करता हूँ अप पुलिस रिफाउम करिए जुडिशल डिफार्म करिए 赔र वहार करे एक तरीके से बुर्डोज़र चलाए एक तरीके से चार सीट फाइल करें, हर जगा एक घंटे में F.I.R हो, इसलिए आप एक पुलिस चार्टर लागू करिए, पुलिस रिफॉर्म करिए, वन नेशन वन पुलिस कोड बनाईए, आप जुडिशल चार्टर लागू करिए पूरे देश के जज, चाहे हो हाई कोट के जज हो, चाहे सुप्रिम कोट के जज हो चाहे वो इस्टिक कोट के जज हो हर हालत में एक-एक हपते पे तारीख दे और मुकर्मे का फैंसला साल भर के करें कि तिन-तिन महिने पर लंभी-लंभी तारीख क्यों देते हैं चार-चार महिने के लंभी-लंभी तारीख क्यों अरे हर हपते में तारीख दें और आठ तारीख, नौ तारीख, दस तारीख या पन्रह तारीख में मुकर्मे का फैंसला करें साल भर के नदर मुकदमा करें और कानून मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ मानी प्रधान मंत्री जी आप क्यों लितना कर दीजे जस्टिस विदिन ये लागू कर दीजे प्रपर्टी को अधार से लिंग कर दीजे काला धन बेनामी संपत्ति आए से लिक समपत्ति 100% जप्ट करने और भस्टाचारियों को चीन की तरीके फांसी देने का कानून मनाईए सिंगापूर में जैसे फांसी होती हो ऐसे कानून मनाईए मैं गारंटी के साथ कहता हूँ धर्म की जय होगी, अधर्म का नास होगा राणियों में सद्भावना होगी भारत विश्व गुरु बनेगा, भारत में राम राज्य आएगा, और जाती भासा छेत के अधार के जो पार्टिया बनी हुई है जो जहर घोल रही है, ये सारे के सारे भारत छोड़के भाग जाएंगे और पूरे देश में BJP का सासन होगा हर राज्य में BJP का मुख्यमंत्री होगा सभाविक सी बात है चुनाओ लड़के हम यही करना चाहते है अल्टिमेटली पूरे देश में हम सासन कायम करना चाहते है उसका सबसे अच्छा तरीका है कानूनों को बदला जाए जिससे अगले पांस साल के अंदर पूरे देश में BJP के सासन होगा तो सुप्रिम कोट की वरिश्ट अकील वश्वनी उपध्याय का कहना है कि समय भारत में BJP के 15 मुख्यमंत्री है और 11 BJP के 15 CM है लेकिन अगर PM मोधी दो कानून बनाते हैं पहला प्रोपर्टी को अधार से लिक करने का और दूसरा जस्टिस विदिनियर तो पूरे देश में BJP की सरकार होगी क्योंकि इस कानून के बनने के बाद भारत के सफेद पोश पाखंडी या तो देश छोड़कर भाग जाएंगे या तिहार में सलाकों के पीछे होगे साथी उनका कहना है कि चीन और सिंगापूर की तरह ब्रस्ट चारियों के लिए कानून बनाईए जिसे उनको फासी की सजा मिल सके तभी भारत विश्योगुरु बने का तभी रामराज्य का सपना सकार होगा इस स्पेशल स्टोरी में फिलाल के लिए आप अपनी राए हमें कमेंट करके ज़रू बताएं और देखते रहे कापिटल टीबी नमस्कार